Hello everyone, welcome back to my YouTube channel ScienceByDeeba. So मैं इस video में Angiosperm को डिस्कस करूंगी, ठीक है। किसको करेंगे? Angiosperm को। तो देखिए, इस video में डिवीजन Angiosperm हम पढ़ने जा रहे हैं। तो हमने स्टार्ट किया था प्लांट किंगडम के साथ और KINGDOM PLANTAE के साथ, ठीक है। और उसमें हमने देखा था कि किस तरह से अलग-अलग प्लांट को अलग-अलग डिवीजन में डिवाइड किया गया, ये हमने देखा था। अब उसमें जो है वैस्कुलर टिश्यू है या नहीं है, सीड बना पाते हैं या नहीं बना पाते हैं, फ्लावर होता है कि नहीं होता है, मतलब फ्लावर प्रोड्यूस कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, ये इस तरीके की अलग-अलग बेसिस पे हमने उनको 5 डिवीजन में डिवाइड किया गया था, ठीक है। और अभी तक हम पढ़ चुके हैं Thallophyta, Bryophyta, Pteridophyta and Gymnosperm. आज हम बात करेंगे Angiosperm की और इसी के साथ हमारा KINGDOM PLANTAE भी कंप्लीट हो जाएगा। So welcome to my YouTube channel again. So my channel name is ScienceByDeeba. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक Angiosperm के साथ। जैसा कि हमने जिम्नोस्पर्म में देखा था कि पानी की अवेलेबिलिटी की कमी के कारण उसके एम्ब्रियो कहीं सूख ना जाएं, तो इसके लिए उन्होंने सीड की एक कवरिंग डेवलप कर ली थी। अब ऑब्वियस सी बात है, जब कोई प्लांट है वो, अ, जो है, अ, टेरेस्ट्रियल पर आता है, यानी लैंड पर आता है वाटर से, तो उसमें ये तो दिक्कत होती है ना पानी की, कहीं वो सूख ना जाए। तो इसमें मेन मुद्दा क्या था कि एम्ब्रियो सूख ना जाए, तो उसमें एम्ब्रियो ना सूखे, तो ये जैसे ये एम्ब्रियो है तो इस ये ना सूखे, तो इसके लिए क्या करा गया था, इसके ऊपर एक जो है कोटिंग कर दी थी और इस कोटिंग को हम लोग कह रहे थे सीड कवरिंग, ठीक है। ये बात याद हो गई, ये हमने आपको जिम्नोस्पर्म में बताया था। और एम्ब्रियो के अराउंड जब हम, अ, बात करेंगे Angiosperm की, तो Angiosperm, अ, जो है जिम्नोस्पर्म से ज़्यादा इवॉल्व प्लांट होते हैं। ऑब्वियस सी बात है, आपने Angiosperm में पढ़ा था तो ओनली सीड की कोटिंग थी। अब जब ये Angiosperm की बात कर रहे हैं तो इस सीड के ऊपर भी एक जो है कवर हो जाता है पल्प का, जिसको हम लोग फ्रूट्स कहते हैं, फ्रूट्स की एक कोटिंग हो जाती है, ठीक है। तो ये उससे ज़्यादा इवॉल्व प्लांट होंगे <clears throat> या ट्रीज होंगे, जिसके कारण इसमें और कई कई चेंजेस आएंगे और जैसे मॉडिफिकेशन हुआ है। और सबसे पहले जिम्नोस्पर्म में, में एम्ब्रियो के ऊपर सीड की कवरिंग आ गई थी, ठीक है। अब हम बात करेंगे Angiosperm की, तो इसमें सीड के ऊपर फर्दर एक कवरिंग आएगी जिसे हम लोग बोलेंगे फ्रूट्स, जैसे कि मैंने बताया। अब देखो ये आपको सीड दिख रहा होगा यहाँ पर, ठीक है। ये सीड दो ब्लैक ब्लैक है, इसके ऊपर जो है ये इस सीड ब्लैक ब्लैक के अंदर जो है एम्ब्रियो है, ठीक है। और ये जो ब्लैक ब्लैक दिख रहा है that is seed covering. अब इसके ऊपर ये देखो आपको दिख रहा है ये फ्रूट्स, कौन सा फ्रूट्स है, मैंने एप्पल एग्जाम्पल ले लिया है, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। तो फ्रूट आप सबको पता है, हम सब खाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आज हमने खाया, क्या खाया, एप्पल, ठीक है। तो उसमें हमने उसका पल्पी पोर्शन जो होता है वो खाएंगे। जैसे ये देखो ये पल्पी पोर्शन है, हम लोग यही तो खाते हैं, तो हम लोगों ने ये खाया, ठीक है। उसमें अंदर में दो देखो ब्लैक कलर के आपको स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं। इसमें ये देखो एक ये ब्लैक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है और एक आपको ये ब्लैक स्ट्रक्चर दिख रहा है। ये कैसे दो ब्लैक कलर के स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं और ये क्या कहलाते हैं, ये सीड कहलाते हैं। इन्हीं सीड के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, एम्ब्रियो। एम्ब्रियो जब सीड जो है जर्मिनेशन होता है या जर्मिनेशन का टाइम होता है तो जो सीड कोट होता है ये रप्चर हो जाएगा और रप्चर होने के बाद क्या करेगा, ये एम्ब्रियो एक न्यू प्लांट बनाता है। क्या बनाता है, न्यू प्लांट। ये बात क्लियर हो गई। जब ये न्यू प्लांट बनाएगा तो इसकी रूट्स आ जाती हैं, स्टेम आ जाते हैं, शूट्स आ जाती हैं, लीव्स वगैरह आ जाती हैं, राइट। अब देखो हमने यहाँ पे क्या बताया था, जिम्नोस्पर्म में क्या था आपने पढ़ा, जिम्नोस्पर्म में एक ये लास्ट ऐसे ग्रीन ग्रीन के ऊपर जो मैंने ऑरेंज कर दिया दैट is आपकी सीड कवरिंग, ठीक है। ये आपने जिम्नोस्पर्म में पढ़ा। एंजियोस्पर्म में जब पढ़ा तो एक और देखो ये कोटिंग मैंने ले आई, मतलब ये पूरा ऐसे भर दिया, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये फ्रूट की कोटिंग होती है, ठीक है। और इसमें देखो आपको ये हमने एग्जाम्पल के तौर पे ये एप्पल लिया है, एप्पल में देखो ये दो सीड ब्लैक ब्लैक नजर आ रहे हैं, इसके अंदर एम्ब्रियो होता है और ये जो पल्पी पोर्शन है ये हम लोग ईट कर लेते, खा लेते हैं। तब ये सीड के अंदर जो, ये सीड के अंदर जो एम्ब्रियो होता है जब वो जर्मिनेशन वाली कंडीशन में होता है, लाइक उसको सॉइल वाटर एंड सब राइट मात्रा में मिलता रहता है, तो वो जर्मिनेट होता है। जर्मिनेट होकर क्या करेगा, वो एक नया प्लांट बना देता है, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। सो अब हम लोग देखो फ्रूट बना कैसे। देखो सभी प्लांट जो होते हैं उनमें एक मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी होता है और एक फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी होता है। तो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो होता है, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है उस वो प्लांट के अंदर ही उसके जो ओवरी जो होती है, देखो ये बहुत बेसिक चीज़ हम बता रहे हैं। और जो है इसमें क्या है, मैं आपको यहाँ पे एक सिंपल सा पॉलिनेशन की प्रोसेस बताने वाली हूँ, आपको इसको याद करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इसको समझो, ये बहुत ईजी तरीके से समझाएंगे, ठीक है। देखो जैसे ये फ्लावर आपको दिख रहा है, मार्कर चेंज कर लेती हूँ, जैसे आपको ये फ्लावर दिख रहा है, ठीक है। अब इस फ्लावर में देखो जो कलर पेटल्स है, यानी ये जो इसकी पेटल्स बनी है, ये पंखुड़ी, ठीक है, ये आपको दिख रही होगी, जिसको जो है अब ये कलर पेटल्स दिख गई। और ये जो नीचे का हिस्सा आपको दिख रहा है, ये जो फूला फूला सा है, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं पिस्टिल, ठीक है। ये क्या होता है, ये, ये एक ओवरी है। अब ओवरी के अंदर ही जो होता है एक प्रेजेंट होता है, यानी फीमेल गैमीट प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब जैसे कोई फ्लावर, और यहाँ पे देखो ये येलो वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा है इतना एरिया में, डायग्राम में देखो यहाँ पे बना था, ठीक है। तो ये क्या है, ये मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है। जब female and male reproductive organ fertilize करते हैं दोनों तो जाइगोट बनता है। जाइगोट से क्या होता है, फिर एम्ब्रियो बनता है। जाइगोट में सेल डिवीजन होता है, यानी नंबर ऑफ सेल्स बढ़ जाते हैं। तो ऐसे स्ट्रक्चर जिसमें कई सारे सेल्स होते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, एम्ब्रियो कहते हैं। जब ये फ्लावर क्या होगा, ये मैच्योर होगा। अब ये सिंपल सा ये फ्लावर है, ये आपका अब क्या होगा, ये जब मैच्योर होगा तो मैच्योर होने पे क्या होता है, इसकी लीव्स जो होती है यानी इसकी जो ये पंखुड़ियाँ होती हैं, पेटल्स, वो क्या होंगी, वो सब गिर जाएँगी। फिर जो है ओवरी जो होती है बड़ी होती है एंड मैच्योर होकर एक फ्रूट में कन्वर्ट हो जाती है। तो इसमें आपने पूरे में मैंने आपको क्या बताया कि सिंपल सा देखो, ये आपके पास फ्रूट है और इसको मैं पहले इरेज कर देती हूँ, इजीली आप रिवीजन करते हैं, ठीक है। चलो एक शॉर्ट रिवीजन इसको देख लेते हैं। ये आपका फ्रूट है, ठीक है, एप्पल लिया, एप्पल हमने खाया, इसमें देखो ये दो ब्लैक ब्लैक नजर आ रहे हैं, इसको क्या कहते हैं हम लोग, सीड्स कहते हैं। अब ये सीड, ये देखो फ्रूट्स बना कैसे, ये फ्रूट ऐसे बना, ये सबसे पहले फ्लावर बनेगा, ठीक है। फ्लावर देखो बना, इसकी ये क्या है, पंखुड़ियाँ हैं, ठीक है, इसको पंखुड़ी यानी पेटल्स बोलते हैं। और ये जो नीचे का हिस्सा फूला हुआ है इसको हम लोग पिस्टिल कहते हैं। इसी में देखो ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है, इसी के अंदर जो है एग प्रेजेंट होते हैं। अब ये जो ये ऊपर का पीला पीला सा पार्ट है, यहाँ पर क्या होता है, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन यानी मेल पार्ट, इसी से होते हुए जो है जब male and female reproductive organ का मतलब मेल एंड फीमेल गैमीट का जब फर्टिलाइजेशन होता है, मेल एंड फीमेल गैमीट का जब फर्टिलाइजेशन होता है तो जाइगोट बनता है। जाइगोट क्या होता है, जाइगोट में सेल डिवीजन होते हैं, ठीक है, जो नंबर ऑफ सेल को बढ़ा देते हैं, इसमें नंबर ऑफ सेल बढ़ जाते हैं। ऐसे स्ट्रक्चर जिसमें कई सारे सेल होते हैं उसे हम लोग एम्ब्रियो कहते हैं, ठीक है। और इस एम्ब्रियो को प्रोटेक्ट करने का काम जिम्नोस्पर्म में हो रहा था, जिसमें क्या था कि एम्ब्रियो के आउटर लेयर पर एक सीड की कवरिंग करी जाती है ताकि वो इसको प्रोटेक्ट कर सके और ये सूखे ना, और जब जर्मिनेशन का टाइम है तो अच्छे से पेड़ बन के तैयार हो जाए। अब ये Angiosperm उसका एडवांस वर्जन है, तो ये क्या करेगा, इसके ऊपर एक फ्रूट्स की कवरिंग हो जाएगी, यानी एक फ्रूट बन के तैयार हो गया। जब फ्रूट बन के तैयार हो गया तो और ज़्यादा ये एडवांस हो गया, फ्रूट हमने खा लिया, अब ये जो है जर्मिनेट करके एक नया पौधा बना देगा, ठीक है। तो ये बात आपको क्लियर हो गई। चलो अब हम लोग यहाँ पे समझेंगे इसके कैरेक्टरिस्टिक को Angiosperm के। सबसे पहले देखो ये ड्राइव्ड कहाँ से हुआ था, ग्रीक वर्ड से ड्राइव्ड हुआ है। और ग्रीक वर्ड में जैसे कि एंजियो का मतलब क्या होता है, कवर्ड, स्पर्मा का मतलब होता है सीड, जो कि कवर्ड होती है, जो सीड कवर्ड होती है। जिम्नोस्पर्म में क्या करा था, विदाउट कवर्ड, यानी कि जो है ये सीड कवर, ये कवर नहीं था किसी चीज़ से, सीड कवर, ठीक है। अब इसमें ये फ्रूट से कवर है ना, तो इसीलिए इसको कह रहे हैं कि कवर्ड एंड स्पर्मा मतलब सीड। ये हाईली इवॉल्व प्लांट है। अभी तक जितने हमने प्लांट्स पढ़े थे तो वो जो है हाईली इवॉल्व नहीं थे, ये सबसे ज़्यादा डेवलप होने वाला प्लांट है, क्योंकि देखो इसमें आपको फ्रूट्स भी आ गया है, इसमें real shoot, real tree and इसमें आपको real leaves, real root and real shoot का आपको जो है अवेलेबिलिटी दिखती है, ठीक है।
इसमें देखो ये प्रोड्यूस करता है seed enclose within the fruits. देखो ये प्रोड्यूस कर रहा है सीड को और जो इंक्लोज होते हैं किससे, फ्रूट्स से। प्लांट के, प्लांट है फ्लावर, इसमें जो ये, अ, कैसे फ्रूट्स बनाएंगे, फ्लावरिंग प्लांट्स है ना, तो इसमें फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं, ठीक है। सीड डेवलप होते हैं इनसाइड द ओवरी, देखो इनसाइड द ओवरी यहाँ पे ही तो डेवलप हो रहा है, ठीक है। Ovary get modified into fruits, अब ये जब पत्तियां झड़ जाएंगी सब तो ये फूल जाएगा, ये फूल जाएगा तो सेब बन जाएगा। तो जो ओवरी होती है वो मॉडिफाइड होती है फ्रूट्स में। सीड्स हैव एम्ब्रियो इनसाइड, और सीड के अंदर एम्ब्रियो होता है, ये तो बात पता ही है, ठीक है। चलो नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। अब नेक्स्ट स्लाइड में देखो, नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग क्या देखेंगे, एम्ब्रियो हैव स्ट्रक्चर कॉटिलीडन। अब आपके पास जो कैसा स्ट्रक्चर होता है, कॉटिलीडन्स। और कॉटिलीडन्स क्या होते हैं, ये सीड के लीव्स होते हैं, बीज के भी लीव्स हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे कॉटिलीडन्स है, कॉटिलीडन्स इमर्ज हुआ, देन ग्रीन, अ, कलर का होगा, एंड देन ड्यूरिंग जर्मिनेशन, यानी जब सीड का जर्मिनेशन होता है। अब चलो यहाँ पे डायग्राम से हम लोग समझाते हैं कि ये सीड का जर्मिनेशन हो रहा है। आपने देखा सबसे पहले एक बीज होता है, ठीक है, ये बीज ले लिया। अब बीज क्या करेगा, पानी में जा, अ, मिट्टी में जाएगा, नमी लेगा, पानी लेगा। तो ये इसके जैसे हम लोग फ्रूट्स खाते हैं तो फ्रूट्स को छिलते हैं ना तब खाते हैं। तो जब जर्मिनेशन होता है सीड का, तो जो ये सीड की कवरिंग होती है, सीड ये है, ठीक है, इसके ऊपर ये कवरिंग है, किसकी सीड, सीड कवरिंग है। तो जब ये पानी, अ, मिट्टी के अंदर होगा तो सबसे पहले ये सीड की कवरिंग जो है ऐसे खुल जाएगी, ठीक है। देखो यही हुआ। अब यहाँ से क्या होगा, ये देखो इससे जो है एक सीड को फट गया, ठीक है। अब इससे प्लांट निकलना स्टार्ट हुआ। अब यहाँ पे देखो ये सेकंड वाला मैं दिखाती हूँ, ये वाला स्ट्रक्चर, इसमें देखो ये आया, नीचे रूट बना, ठीक है। अब ये कॉटिलीडन है, ठीक है, और ये लीव्स निकली, ये जो पहली लीव्स है, ठीक है। अब फिर क्या हुआ, अब ये देखो यहाँ पे ये लीव्स निकल आई, दैट इज लीव्स, और ये जो है ये है, इसको कहते हैं कॉटिलीडन, ठीक है। और ये देखो आपका रूट बन गया इस तरीके से। ये बात समझ में आई। तो अब हम लोग देख लेंगे कि कॉटिलीडन्स जो होते हैं, on the basis of number cotyledons angiosperm are of two types. देखो दो तरीके के आपको Angiosperm मिलेंगे, ये कॉटिलीडन में मिलेगा, ठीक है। एक मोनोकॉट होगा, एक आपका डाइकॉट होगा। मोनोकॉट आपको समझ में आ रहा होगा कि मोनोकॉट ऐसे होंगे जिसमें एक कॉटिलीडन होगा और डाइकॉट ऐसे होंगे जिसमें टू कॉटिलीडन्स होगा। ये बात क्लियर होगी। देखो पहला ही डायग्राम में आपको बना हुआ है, देखो ये किस तरीके का डायग्राम है, तो इसमें देखो वन कॉटिलीडन है, ठीक है, इसमें देखो टू कॉटिलीडन्स बना हुआ है, ठीक है। अब इसमें देखो फ्लावरिंग प्लांट में हम लोग देखते हैं तो मोनोकॉट के जो फ्लावर पार्ट्स होंगे वो टी, टी थ्री के मल्टीपल में होंगे।
जो मोनोकॉट्स के फ्लावर पार्ट्स होंगे वो थ्री के मल्टीपल में होंगे। जैसे आप थ्री का टेबल याद कर लो, three three one three six nine twelve fifteen eighteen twenty one twenty four and thirty, ठीक है, इस तरीके से होगा। अब यहाँ पे आप काउंट करो, ये देखो कितनी इसमें जो है आपकी पेटल्स बनी है, देखो one two three four five six, six है यानी थ्री इंटू टू, तो ये सिक्स यानी थ्री के मल्टीपल में, तो फ्लोरल पार्ट्स इन थ्रीज, ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब हम लोग देखेंगे इसमें, अब इसमें देखो इसमें फाइव बने तो इसमें फाइव के मल्टीपल्स में होंगे, ठीक है। तो डाइकॉट में क्या है कि जो फ्लावर पार्ट्स होंगे वो फाइव के मल्टीपल्स में होंगे, तो फाइव के मल्टीपल्स के लिए आप फाइव का मल्टीप्लाई करके देख लो, फाइव हो जाएगा, टेन हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा, twenty, then twenty five, thirty, thirty five, forty, forty five and fifty, इस तरीके से, ठीक है। तो अभी ये देखो यहाँ पे कितने हैं, one two three four five, यानी फाइव इंटू वन फाइव आया। तो फ्लोरल पार्ट्स इन फोर और फाइव, ठीक है। अब देखो इसकी लीव्स के बारे में बात करेंगे, जो मोनोकॉट्स की लीव होती है, एक अगर हम लोग डाइकॉट्स की लीव की बात करें, लीव्स हम बना रहे हैं, ठीक है, इस तरीके से, ठीक। अब इसमें ठीक है, देखो ये क्या है, ये जो इसमें बीच की ये मोटी लाइन बनी हुई है जिसको हम लोग कहते हैं मिड्रिब, ठीक है। और ये जो रेशेदार नेट लाइक बनी हुई है स्ट्रक्चर, इसको हम लोग कहेंगे वेन्स, ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब अगर हम लोग कभी आपने जो है ग्रास का जो है स्ट्रक्चर देखा है, ग्रास का, देखो ग्रास कैसी बनी होगी आपकी, ग्रास हमेशा हमेशा इस तरीके से होती है ना, तो उसमें जो है बीच में मोटी लाइन इस तरीके से होगी, ठीक है, और जब इस तरीके से होगी तो उसमें ऐसे ऐसे होगा, ठीक है। अब इसमें देखो ये है कि पैरेलल वेन्स बनी हुई है, ये वेन्स कैसी है, पैरेलल वेन्स। ये आपका है मोनोकॉट, क्या है ये, ये आपका मोनोकॉट का एग्जाम्पल है, और ये वाला आपका डाइकॉट का एग्जाम्पल है, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई। इसमें आपका देखो कैसी लीव्स बनी हुई है, इसमें नेट लाइक स्ट्रक्चर है और इसे पैरेलल लाइक स्ट्रक्चर है मोनोकॉट्स में, ठीक है। मोनोकॉट्स में देखो क्या लिखा हुआ है आपका, लिखा है पैरेलल लीव्स वेन, और इसमें नेट लाइक लीव्स वेन, ठीक है। अब देखो इसे pollen grain has one pore और फोरो और मोनोकॉट में, एंड डाइकॉट में pollen grains has three pores और फोरोज, ठीक है। देखो एक अब ये लास्ट पॉइंट देखते हैं, जो vascular bundle throughout stems is ground tissue and stem vascular bundle arrange in a ring tissue. अब इसको पहले हम लोग इरेज करते हैं फिर समझाएँगे।
देखो जो मोनोकॉट में वैस्कुलर बंडल होता है किससे बन रहे थे, वो वैस्कुलर टिश्यू से बन रहे थे। वैस्कुलर टिश्यू में हमारा क्या था, जाइलम एंड फ्लोएम था। तो मोनोकॉट में देखो स्कैटर्ड फॉर्म में है, ठीक है, इसमें आपको, अ, सारे देखो स्कैटर्ड फॉर्म में ऐसे बने हुए हैं, इधर उधर इधर उधर, ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब अगर जो है हम डाइकॉट की बात करेंगे तो डाइकॉट में देखो जैसे ये आपका है तो आपका इसमें इस तरीके से बनेगा, तो इसमें जो है बंडल के फॉर्म में एंड रिंग फॉर्म में अवेलेबल होते हैं। तो वही लिखा है यहाँ पर bundle arrange in a ring, ठीक है, और ये एक रिंग का फॉर्म दे देता है। ये बात आपको क्लियर हो गई, यस। सो अब हम लोग ने इसमें क्या पढ़ लिया, Angiosperm को पूरा पढ़ लिया, ये फ्रूटिंग प्लांट्स होता है, ठीक है। इसमें जो है कॉटिलीडन्स के बेस पे दो टाइप पढ़ा दिए, मोनोकॉट एंड डाइकॉट। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो सो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। And please one more thing, hit bell icon so that अगर मैं जब भी कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो डालती हूँ तो आप तक सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आ जाए। Thank you so much and keep support me. And one more thing, जैसे मैं ये अभी ये पूरा पढ़ा रही हूँ आपको 5 किंगडम क्लासिफिकेशन में, अब तक मैंने फोर, फाइव, अ, फोर किंगडम पढ़ा दिया है, जिसमें KINGDOM PLANTAE कंप्लीट कर दिया है। ये KINGDOM PLANTAE का लास्ट टॉपिक था। अब मैं कल से क्या स्टार्ट करूंगी, किंगडम एनिमेलिया। एनिमेलिया में भी बहुत सारे पार्ट है, मैं इसको एक साथ भी बना सकती थी, बट छोटी-छोटी वीडियो बनाने से क्या होता है, आप तक बहुत ईजिली, अ, इंफॉर्मेशन चली जाएगी और आप देखने में भी आराम से समझ सकते हो कौन सा टॉपिक पढ़ना है, वो वाला आप पिक कर सकते हो। और इस वीडियो के, इस वीडियो नहीं, पूरा जब ये कंप्लीट हो जाएगा diversity, diversity in Living Organism में, मैं लास्ट में पूरी, अ, एक नोट्स, अ, अपने डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करा दूंगी, आप तब पूरे नोट्स ले लेना। अभी पढ़ा रही हूँ इसलिए नोट्स नहीं दे रही हूँ क्योंकि वो फर्दर प्रोसेस में है। And thank you so much and keep support me.